हेलो फ्रेंड्स, मैं रिया यादव आपकी फिजिक्स की mentor. Welcome to my channel Purvanchal study platform. तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। तो हम फिजिक्स का वो चैप्टर देख रहे थे दैट इज ऑसिलेशन। तो हम ऑसिलेशन में जैसा कि आप सबने देखा था, अगले वीडियो में हमने देखा था कि जो एक्सेलरेशन होता है वो निगेटिव यानी कि माइनस साइन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसके डिस्प्लेसमेंट के। वहाँ तक हमने उसका प्रूफ भी देखा। आज हम उसके आगे से देखते हैं, यानी जो हम देखेंगे types of energy in simple harmonic motion. Energies के टाइप तो आप जानते हैं, kinetic energy, potential energy, total energy, I mean दोनों का सम होता है वही होता है टोटल एनर्जी। <coughs> ये सब एनर्जी बस हमें पढ़नी, बस अलग-अलग चैप्टर में हमें अलग-अलग वे में पढ़ने को मिलती है। इसका फॉर्मूला थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का हो जाता है, लेकिन सेम वही रहता है आपका, मतलब formula K equal to K equal to half M V square, इसी से सारे फार्मूले जो है आते हैं हमारे जो भी एनर्जीज के, काइनेटिक एनर्जीज के, जैसे कि <coughs> तो हम देख लेते हैं काइनेटिक एनर्जी के प्रूफ के बारे में जो कि है पहले। तो आपने देखा कि जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो होता है K equal to half M V square. तो <coughs> जो हमारा वी है, आपने देखा जो वी स्क्वायर है हमारा, तो जो हमारा वी, हमारा एक अगले वीडियो में हमारा वी आया था A omega cos omega t plus phi, उसका होल स्क्वायर। <coughs> तो हम ऐसे करेंगे तो हमारा जो आ जाएगा वो आएगा half M A square omega square cos square <coughs> और ओमेगा टी प्लस फाई ऐसे ही। तो हाफ एम ए का square omega square one minus sine square omega t plus phi हमारा आ गया। <coughs> फिर जो आया उसके बाद हमारा फाइनल वो आया K equal to half M omega square A square minus X square. तो जैसे कि X equal to A sine omega t plus T phi, इसका मतलब देयरफॉर यानी कि जो यक्स है वो हमें ये दिखाता है कि A sine omega t plus phi. <coughs> तो हमारा जो आया इतना kinetic energy equal to half M omega square A square minus X square. तो जैसे कि काइनेटिक एनर्जी भी दो पोजीशन पे हमारी होती है कि कब वो जीरो होगी कब वो मैक्सिमम होगी। तो जैसे कि मीन पोजीशन पे और एक्सट्रीम पोजीशन पे हम देखते हैं। मीन पोजीशन पे एक्स इक्वल टू जब जीरो रहेगा तो K equal to half M omega square A square, जिस पे जो हमारी रहेगी ना काइनेटिक एनर्जी वो रहेगी मैक्सिमम। और एक्स इक्वल टू ए यानी कि जो एक्सट्रीम पोजीशन है उस पे काइनेटिक एनर्जी हमारी रहेगी half M omega square A square minus A square, यानी कि एक्सट्रीम पे हमारी जीरो है काइनेटिक एनर्जी और मीन पोजीशन पे हमारी है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी। और अब हम देखते हैं पोटेंशियल एनर्जी के बारे में। तो <coughs> पोटेंशियल एनर्जी जैसे कि आपने पढ़ा था कि P equal to half K x square, लेकिन जो के होता है वो आप जानते हैं के बराबर यम ओमेगा स्क्वायर होता है, तो हम के की जगह रखेंगे तो आ जाएगा हमारा half m omega square x square. <coughs> इस पे भी जैसे कि हमारा इस पे मीन पे जीरो रहेगा और इस पे एक्सट्रीम पे हमारा रहेगा मैक्सिमम, उस पे हमारा उल्टा था। और टोटल एनर्जी में, टोटल एनर्जी यानी कि काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सब मतलब होता है टोटल एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी हमारा था इतना जो कि half m omega square A square minus x square, और जो हमारी पोटेंशियल एनर्जी थी वो थी half m omega square x square. <coughs> तो आगे हमारा total energy half m omega square A square जो कि कांस्टेंट है। और फिर हम इसी के ऊपर ऐसा <coughs> ग्राफ देखते हैं जो कि ये है, ये है एक्सट्रीम पोजीशन, ये मीन पोजीशन, ये है फिर एक्सट्रीम पोजीशन। तो जैसे कि काइनेटिक एनर्जी में जैसे आपने देखा था कि इसमें है एक्स स्क्वायर, आपने देख, और ये आपने बात ज़रूर पढ़ी है कि जब एक्स स्क्वायर में कोई ग्राफ रहता है तो जो ग्राफ रहता है हमारा वो पैराबोलिक बनता है। तो जो हमारा ग्राफ बनेगा वो पैराबोलिक बना। फिर पोटेंशियल एनर्जी जो हमारा बनेगा वो ग्राफ वो ऐसे बनेगा, और हमारी टोटल एनर्जी का ग्राफ बनेगा ऐसे, यानी कि ये थोड़ा सा ग्राफ है इन दोनों तीनों एनर्जी के बीच का ऐसा पोजीशन है। <coughs> और फिर हम देखते हैं सिंपल पेंडुलम। <coughs> ये system of a point mass, यानी आप उसको बॉब भी बोल सकते हो, connected to a massless inelastic string attach to a rigid support. यानी कि सिंपल पेंडुलम क्या होता है, यानी एक सिस्टम होता है उस पॉइंट का या फिर उस मास का, उस मास या बॉब का, जो कि एक मासलेस इनइलास्टिक स्ट्रिंग से कनेक्ट होता है, जो और वो जो स्ट्रिंग रहती है वो एक रिजिड सपोर्ट से अटैच रहती है ना, ताकि वो गिरे। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये है रिजिड सपोर्ट और इस पर ये एक बॉब है जो कि लटकाया हुआ है, और यही मतलब बहुत ही स्ट्रांग है ये। और जैसे सिंपल पेंडुलम आपको पढ़ना है, जैसे पेंडुलम एक कॉम्प्लेक्स पेंडुलम भी होता है, सिंपल पेंडुलम, तो हमें ज़्यादा करके मतलब सिंपल पेंडुलम के बारे में पढ़ना होता है जो कि ईजी है। अब हम देखते हैं कल उसके आगे से हम देखेंगे।